यह हमारा organise डायगराम दिया गया है इस अर्थोग्राफ़ी की हेलप से हमें आईसो मेटरिक डायगराम बनाना है और इसमें जो मिस्लाइन है, उस मिस्लाइन को हमें ढूरणना है तो सबसे पहले हम लोग इसकी क्या करते है मेक्सिमिम डायमिशन निकालेगे तो maximum dimension क्या हुई जैसे इसकी diagram का यह हमारा क्या हुआ front यह front है यह side है और यह top है यह diagram हमारा first angle में है तो 35, 15 यह हमारा कितना होगा 50, 20, 20, 40 और यह 20, 60 तो यह 60, 50 का एक हमें box बनेगा front से और side से जो box आएगा 14 to 15 यानि 40 mm में इसकी चौड़ाई और 50 mm में इसकी उचाई top से जो box हमारा बनेगा वो हमारा बनेगा 60 into 40 किंकि 60 इसकी लंबाई है और 40 इसकी क्या है चौड़ाई है यह top कह लीजिए या फिर bottom से इतनी dimension हमारी आएगी तो यहाँ पर इन तीनों dimension का एक box बना लेते हैं base line ड्राउ होने के बाद scale को इस position पर हम लोगों को set कर लेना है set square से 30 degree पर एक line हम लोग यह ड्राउ कर देते हैं इसको पलेट लिया और एक line यह हम लोगों ने ड्राउ कर दे यह दोनों line हमारी 30 degree पर है इसके बाद इसको इस position पर लगाया और इसके mid वाले point से एक line यह ड्राउ कर दे तो तीन line हम लोग ड्राउ कर चुके हैं length इसकी हमारी है 60 mm तो यहाँ पर हम लोग 60 mm का measurement ले लेते हैं यह हमारा 60 mm हो गया उसके बाद यह हमारा 40 mm तो यह 40 mm इसकी चौडाई हम लोगों ने ले ली 40 के बाद इसकी जो height है वो है 50 mm तो 50 mm हम लोग height ले लेते हैं यह 50 mm scale को फिर से base line पर set कर लिया इस पहले वाले point से एक perpendicular line ड्रो कर दी last वाले point से एक perpendicular line ड्रो कर दी set square को एस position पर set कर लिया और इस पहले वाले point से यह जो हमा रा point लगा यह vertical पर इसносे एक line draw कर ली इसको palette के इस position पर लगा है इसी mid point से एक line हम लोगों ने यहां draw कर ली इसी को लगा रहने दिया और आगे बढाया इस वाले point से एक line draw कर ली इसके बाद इसको इस position पर गुमा लिया और इसका support हमारा इस वाले scale से रहता है यानि scale मजबूती से पकड़ा जाएगा और ये इस तरीके से चलेगा इस वाले point तक लाना है इस वाले point पे लाके ये हम लोगों ने मिला दिया तो इस तरीके से ये हमारा Q-White तैयार हो गया इस आर्थोग्राफिसे हम लोग isometric बनाने के लिए इसमें सबसे पहले हम लोग क्या इस वाले front view को उठाएंगे इस front view में ये जो design हम लोगों को दिख रही है बागी ये material क्या हुआ हट गया तो ये design सबसे पहले यहां पर हम लोग draw करेंगे इसकी dimension ये दी गई है यानि 20 और ये दी गई है 15 यानि इधर से 20 mm और नीचे से 15 mm लेके बागी extra material को हटा देना है तो हम लोग यहां dimension ले लेते हैं ये map हमारी 20 mm हो गई और नीचे से map यहां हमारी दी गई है 15 तो ये हम लोग 15 यहां ले लेते हैं ये हो गई 15 तो इन दोनों पॉइंटों से हम लोग जो extra material होगा आप वो हटाएंगे scale को baseline पर set कर लेते हैं इस नीचे वाले point से एक line हम लोग ये draw करते हैं इस vertical वाले point से इसको नीचे लाते हैं scale को set square को इस position पर set कर लेते हैं और इस वाले point से एक line ही ड्रॉ करते हैं तो सामने से देखने पर ये diagram हमारा इस save में आ गया कुछ कुछ तो बागी तो बीच में कोई material है नहीं तो उस वाले material को हटा देते हैं इस वाले point से ये cutting करते हैं इस बीच वाले point से भी हम लोगों को cutting करनी है इस से एक line खींच लिए ये line हैं अभी कोई माप के नहीं है कम जादा भी हो सकती है उपर वाले point से एक line हमारी नीचे ड्रॉ होगी जो ये line हम लोगों ने खींच लिए इस line को हमारा ये यहाँ पर cut किया तो ये point और ये point match होंगे तो इन दोनों point हों को हमने match करा दिया अब ये diagram हमें किस तरीके का दिख रहा है इस तरीके से front में आने पर दिखना चाहिए तो extra line हों को हटा देते हैं तो ये diagram हमें यहाँ साप साप दिखाई दे रहा है कि ये coat si type का हो गया है अब इसी इतने ही diagram में हमें ये design लेनी है अब हम लोग इसको side view को भी पकड़ सकते हैं और top view को भी पकड़ सकते हैं अगर हम लोग top view को पकड़ेंगे तो top से देखने पर ये पट्टी दिखाई दे रही है ये जो पट्टी ये वाली पट्टी हो गए ठीक है ये महारे ये हां दे उसके बाद ये गिए जो portion rectangle दिखाई दे रहा है यहां पर rectangle ना दिखाई दे कि इधर से कितना bit cm और इस वाले line से कितना 20 cm यानि इस point से 20 cm और इधर से ये 20 cm या कहिए इस वाले point से 20 cm और इसी point से इधर 20 cm क्यूंकि इधर तो ये चालिस है और ये भी चालिस है तो इन दोनों के मिड़ पर एक पॉइंट और यहां पर एक पॉइंट उन दोनों पॉइंटों को मिलाना है तो हम लोग यहां 20 mm की डाइमेंशन ले लेते हैं इसमें ये मारा हो गया 20 mm तो इस वाले point से हम लोग 20 mm लगा लेते हैं और इसी point से एक 20 mm का ये निशान लगाए ठीक इसी तरीके से नीचे भी हम लोग 20 mm और यहाँ 20 mm एक clear हो गया कि ये point हमारा इससे match होगा तो इस point को हम लोग match कर देते हैं ये point match हो जाएगा नीचे भी ये point match हो जाएगा ये दोनों point आपस में match हो जाएगे ये भी match होंगे तो ये ये वाली cutting हमारी आ गई तो ये जो portion इतना दिख रहा है ये ही वाला हमारा ये portion है उसके बाद बागी इसमें हमें क्या दिखेगा अब हम लोग इसको क्या करते हैं side view पकड़ते हैं तो side से देखने पर एक पट्टी ये दिख रही है तो ये portion दिख रहा होगा और ये दिख रहा होगा इसको हम लोग पहले dark कर लेते हैं front से देखने पर ये पूरी पट्टी दिखाई दे रही जिसमें कुछ misline भी है तो ये पूरी पट्टी हमारी हो गई लेकिन ये यहाँ पर उपर क्या है triangle है नीचे से कितना है 15 तो नीचे से ये 15 height तो होई गई यहाँ से ये 15 और उपर mid point पे है triangle ये मारा कितना है 40 तो 20 mm की map तो हम लोग लेई चुके थे इस वाले point से जो हम लोग ने ना पता तो इसका half ले लेते हैं इधर से निशान लगा लिया और इधर से लगा लिया तो ये दोनों एक ही पे आ रहे हैं तो यानि ये मारा बिलकुल right है तो इस वाले point से हम लोग इस वाले point को मिला देते हैं इस वाले point से इस point को मिला देंगे ये वाली line भी हम लोग मिलाएंगे इस line को dark कर लेते हैं अब इतना हमारा portion ये हो गया जबकि इसी के parallel एक line और हमारी यहां मिलेगी तो उसको point को ढूणने के लिए हम लोग क्या करते हैं या तो dimension ले सकते हैं या scale को base line पर set कर लिया और यही जो point हमारा है ये point हमारा कहा जाएगा ये हमारा यहां पर आ जाएगा तो ये तो यहां से यहां तक ये dark हो जाएगा हमारा जिस तरीके से ये point हमारा यहां मैच हुआ और इसके पीछे वाला point यहां पर मैच होगा तो ये पीछे वाला point हम लोगों ने यहां मैच करा दिये अब इसमें हमारा बच्चा है miss line तो line इसमें हमारी क्या-क्या missing हुई है front से देखने पर हमारी क्या-क्या दिखाई दे रहा है एक portion ये है और एक portion ये है तो जिसमें से एक portion हमारा ये आ गया और एक portion ये हो गया जिसमें से ये जो line है ये हमारी missing line क्योंकि जब ये job हमारा real में बनेगा तो ये कोना तो आ नहीं आना है तो इस line को भी हम लोग complete कर लेते हैं तो हमारी एक तो ये missing line हो गई तो side से देखने पर जिसमें हम लोगों ने cut लगाएं एक तो ये टुकड़ा दिखाई देगा उसके माद ये taper वाला टुकड़ा दिखाई देगा जिस पर cut के निशान लगाएं है तो यहाँ पर ये जो टुकड़ा हमारा इधर से इधर dimension कितनी है बीस तो यानि इधर से बीस और इधर से बीस लेकर एक line हमें draw करनी है side से देखने पर side में हमारी एक missing line ये आई है जब हम लोग इसको top से देखेंगे top से देखने पर ये portion हमें दिखाई देगा जो कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है ठीक है उसके बाद ये जो taper वाला portion है इधर है और इसके इधर भी है तो ये taper वाला portion जो आएगा वो half इधर है और half उधर है तो इधर से इन दोनों के midpoint पर एक सीधी line आएगी ये 20 mm हुआ हमारा और 20 का ये निशान है इसको match कर दिया इस तरीके से ये diagram हमारा complete हो गया झाला झाला है